नागिन तीन के अने वाले खतरना के एपिसोड के पारे में बहुत पुरी खबर है जिसे सुनके आप पुरी तरीके से हिल जाओगे और क्योंकि अने वाले एपिसोड में आपको विकरांट और विशाखा की मौत देखने को मिलेगी और विक्रांट एंड विशाखा की मौत क्यों होगी और विचारे विक्रांट एंड विशाखा को किसने मारा होगा और क्यों मारा होगा ये सब मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में लेकिन उससे पहले ये दे आपने हमारे चेह को सब्सक्राइब ने गया तो प्लीज सब्सक्राइब कर ले और बाचो के बैल आइकन को भी दबा दें नागिन टिंग के आनवल एपिसोड में आपको काफी पड़ा जटका लगने वाला है क्योंकि आपको पता चलेगा कि विकरांट और विशाखा की मौत हो चुकी होगी और क्योंकि माहिर और पेला के पुनरजन्म के बाद यानि 24 साल पहले तामसी को माहिर का पता लग जाने के बाद विकरांट और विशाखा को माहिर का पुनरजन्म हो गया है उसके पारे में पता ना चले और यहाँ दोनों यानि विक्रांट और विशाखा तामसी के पीच में तांग ना आड़ाई इसी वज़े से तामसी ने 24 साल पहले ही माहिर के पुनर जन्म होने के पाद विचारे विक्रांट और विशाखा को अपनी काली शक्तियों की मदद से जान से मार दिया होगा और यहाँ विशाखा को जान से मार देनी की बाद और किसी के मुच से नहीं बल्कि सुमित्रा के मुच से आपको पता चलेगा और खुफिया सुत्रों के अनुसरा चौका देने वाली बात तो यह होगी कि जिस टामसी ने विक्रांट और विशाखा को मारा होगा पुनर जन्म की कहानी देखने को मिलेगी और विछाखा की मौत काफी इमोशनली और काफी तरदनाक देखने को मिलेगी और हिला देने वाली बात तो ये होगी कि विक्रांट और विशाखा अपने पुनर जन्म में फिर से एक बार वापिस मिलेंगे और विशाखा की पैश्वेंड यानि पेला पुनर जन्म में फिर से पैश्वेंड बनती हुई दिखाई देगी और यहाँ चारों लोग यानि पेला माहिर और फिशा का फिकरांद अपने पिछले जन्मा की मौत का पतला लेते हुए दिखाई देंगे और यहाँ चारों का पुनर जन्मा देखके सुमित्रा और तामसी पूरी तरीके से बेहत हिल जाएंगे और यह सब देखना आने वाल एपिसोड में काफी दमाकेदार होगा और आपको यहाँ वीडियो कैसी लगी और आप यहाँ आने वाल एपिसोड को देखने के लिए कितना एकसाइटेड हो यहाँ अपनी राई कॉमेट में सरूर दें और आप प्लीज इस वीडियो को लाइक करें और जादा से जादा शेयर करें यदि आपने हमारे चाहँ को सब्सक्राब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राब करें मिलते हैं नेक्ट वीडियो में टेक केर